जो हम टेक्स्ट बुक्स में हमारी लिखा होता है पाकिस्तान स्टेटिज में बिलकुजूर के जो सिंद पर जो हमला हुआ था जो पहुँचा जी जी 1121ग्वी ती साथसो बारा एस्वी और करबला के गलाभान 680 में करबला उए सर तो 692 साल के बाद का वाकिया है जी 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 तो उसमें ये बताया जाता है के हजाज बिन यूसफ सक्फी जो गलाभान इराक के गूवर्नर थे उन्हों ने अपने बतीचे मुम्मद बिन कासिम सक्सी को बेजा सिंद में एक औरत की पुकार पे कि वो औरत राजा देर की कैद में थी केंदू राजा था तो सर उसमें ये सवाल रहा है कि मतलब है इनके बारे में जो तरीख में रिवायत आती है कि ये हजाज खुद भी बड़े जालिम थे और ये मतलब पूरा एक सेसली मतलब बड़े मजालिम डाता रहा और वाकिया कर्बला में आप देखते हैं कि रसूल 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 अल्यावालियों की जो यानि के खांदान की ओरते हैं उनको भी यानि कहतराम नहीं दिया गया बेजा गया था चले आपके सवाल के हम दो हिस्से करते हैं एक तो आप ये कहना चाहते हैं कि उन्हों ने इस कदर सादात पे जल्म औ सित्म डाये तो किस तरीके से एक आम औरत की मदद के लिए निकल सकते हैं जी बलकुल और दूसरा आपका सवाल ये है कि दर हकीकत वो किस आपके सवाल वाजी हो गया ने इसका जवाब देती है मौना ठीक है जी मेरे मुस्तरम भाई ये जो तारीशी बात ने है ना इन में से बहुत सामवाद तो बिला सनुदी और अगर सनुदे में या तो बहुत कमज़र और सहीज किसम की हैं जो इमाम इतबरी वगराने कठी क इनकी मुझाब पर हम इतनी मुझा भाई फैसले करें तो ये मुझासर बात नहीं ये बातें आला तरह पर छोड़ी थे हैं जो को मुस्तरम बात था ये ना सामने उसको बियान कर सकते हैं वह भाई भी पूसकते हैं ये मुहमद बिला में जो कुछ हुआ उसमें इसका दखर का हाकिता इसलिए कर्बला का जो कुछ आपने बियान किया ना उसमें इनका कोई ही दखरनी, कोई ह्सा नहीं बाद में ठीक है कि हजजाद जो है न उसको पूरी अम्त कहती है को अपने जल्म में मशुड है, कोई आहल सुन्य आहल थ्रीय अमिस है नहीं जो इसको अच्छा क जिसको फर्ष पर लिटा कर शुड़ी से जबा करवाया जिंगों जो में हैं जो मुरुआ हैं उसके रावा न बहुत जालम है इसी लिए यह ना जो रावियों पर किताब न तहजीब तहजीब बारां जिलों में एमाम इपने हजर अस्किलानी ने लिखी जिन्होंने बुखारी की शरा लिकी उन्होंने लिखा हतिया मिंसाद रौफी के हाराद में हदीश के आरव में कि हजाज ने इसे लिखा अपने बतीजे को कि हतिया को बुलाकर ये काओ कि वो हज़र चली रणिनम पर लानस करे और अगर वो ऐसा ना करे तो चार सो कोड़ा उसको बारा इसने बुलाया तो इसने हतिया ने का यार सारी अमर जिससे महबत की अब मैं तमारे कोरों की डर्स कि हमने जो करना करो तो वहां पिर आता है कि इसने चार सो कोड़ा मारा अलाग इसना की सजा भी अला ने सा कोड़ा चार सो कोड़ा और सर भी मुन दिया बेचारे का वो फिर एराक छोड़ करना खुरासान को चला गया जब तक अब बासियों का इनकलाब नहीं आया बनो मैय का तख्ता नहीं होटा वो विचारा वापस नहीं आए ये एक कारणामा इसका जो ना इतने बड़े हदीश के आलम ने लिखा इस लिए एक अच्छे लोग नहीं हुए अंजाम भी इनका बखेर नहीं हुआ जब दूसरा खलीफा फिर सुल्मान आया क्योंकि उसके खिलाफ से ये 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 ना आये ये जर्मेर उसके मखालब से ये वरीद के बाद और को जाते हैं अब रसीयत थी अब्जर मलकी वो आ गया उसने फिर सब को बुला करना मुसा बनुसाहर को भी अफ्रीका से इसको भी बहुत बुरी तरा मारा इसको जो गोड़ों के पीछे बांग लिया अब हडी या चूर होई मुहमद बन कासम फिर बहुत बुरी माथ बड़ा और वो जो मुसा में उसाहर को बहुत बुरा हो गया था अफ्रीका का फाते था उसको जिर्व इतनी सजादी की जहदाद दब्र कर ली बुका कंगाल हो गया फिर बादारों बेचारा रोटी मांग अच्छो जर्म है तो जिए चाटे नहें लिखिया हजाद ने के बुलाएनु अगर अली के लानप करदाद ठीक है वरना चार सव पर असलादे जड़ी मुछली मूँ लें तोबा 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 अली जुर्म हो गया हम अली ग्रीब पे नाने ना गुना बन गया तो ल वर्डियां कोई किताब मांदाल मैदान तर्यावे, जड़े आल सौना तर्यार हदीस में, जड़े आनों कोई बीमारी होई इवे तुसी अलीडे दुष्मन जपे जालम ते गुजर गया तुसी होना दिया, और आज़े, कोई नुथवात हो रहा हुंदा भिजरूर काम करना जड़े लादे प्रेगंबर लेडियां शाना बेहानों पेजानों तो इमाम मुहम्मद बिन इसाथ फर्माँदे, सीरत पहली हदूर जी लिए, कापरा बला हजजाज अला मुहम्मद बिन कासर, कि हजजाज बन यूस्व ने इस मुहम्मद बिन कासर लिखे आ, अन्यार कि अतिया बन आफ जड़ान, हजीश ना आनम बुला, और दे सामने गालत रख, कि तेरे सामने अली चे लानत करे, वहल लम यफल, फजर बो में अर्बा में असाथ, वहले कि लहीत हूँ, और अगर गल ना मने ते चार सो कॉरा मारें और नाल दारियां मौन दे, इस तो सुन आरे हैं, बहुने दे तुसी बरात फॉन दे फराने, गाटे लूं दे फराने, खुदा दा खौफ करदा, एए मीडियार अखबार ना मनो, तुसी निकानो मरवारा जेरा जेरा ने, और एक करदा, कोई अला दान दे एक बंदा ने लोगा ने ते, अब ब्रणान दे, आब आखबार ख़िज़ए, अखबार ख़िज़ए, अमीडिया ख़िज़ए, ओ खुदा याद दोने जोने जोने तोने चार सो कॉरा मार, पस्ता दाओ, इने बुरा रहा हैं, मुहम्मद बिल्कासम, वाभाई या तु आपाई तु जो करना चाउनर करना, मैं सारी अमर दीन प मैं अपने ख़िज़ए, और दानब करो, मेरे वस्ती जाने, तो ख़िया की फिर, कोई बाद आया है, मुहम्मद बिल्कासम, वाभाई ख़िज़ए, इने हजज़दा हुक्मों दे बारे तूरा करता, त्यार सो कुड़ा मार रहा, दड़ी मुन दीए, शुम्मा खरा देला ख़िजा ख़िज़ए, ख़िज़ए, हत्भा ले उमर बिल्कासम, लाग प्रकाद लेगा देला वाला काना सिकतना इम्यान पर अच्छा रिज़ए, उर बेचारा फिर मार को ठीचा के, इने हलाक्या उसदूर खरासान, दी तरह निकल गया, उत दे बहावज़दा हुरी श विदी जुकार अव्कार, श्कतने साथाल फॉलाई वजी तालया, आलम सिकार मौत बरसी ते नेक हजीश शाला, मगर एस जरम के लिए ठलाना के लिए, रहे हों तो इस बाइयां देने जे दे जे दुनिया उन्होंने बुराना कवेश, भूर की कवेश, वैली नों कर दे रहे मिम्रां ते रहानों है, हसाब पूरा नहीं करना क्या ही दासी प्योंभी सबर कर दे पोर जान दे, मगर की सबर कर लिया एड़ा बड़ा जुरम के रसूर लाजी मसदर मिम्र रसूर पे बुला कि आखना के लिए चलाना ते रहो कोई मुस्लमा नहीं का फासलों को तकल लुफ है हम से यगर हम भी बेबस नहीं बे सहारा नहीं